भीलवाडा की भीमकर्श थाना पूलिस ने चोरी के मामले में तीन आरोपियों को गिरफतार कर लिया है और साथी आरोपियों से माल भी बरामत कर लिया है खना प्रभारी व्युपेश शर्मा ने बताया कि 13 फरवरी को आर्सी व्यास कॉलोनी के शंकरलाल महेश्वरी ने मामला दर्श करवाया था और इस रिपोर्ट में बताया गया था कि कोटा रोड इससित उसके गोदाम से 3 लाख रुपे का माल चोरी हो गया है और इसके बाद से ही पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए लांबिया निवासी नवी नूर्फ संजे शर्मा पटेलनगर के कमलेश शर्मा और साथी चाखेड के राजदिलिप सेंग चुंडावत को गरफतार कर लिया है फिलाल पूलिस तीनों आरोपियों से लगातार पूश्दाश में जुटी है